तुसी देख रहे हो देरी से टीवी मैं है संदीब शर्बा सो वर्ड देविच एक नवी बमारी ने आपना आं तक फैलाना शुरू करता है M-pox यानि की monkey pox नामग बिमारी रदे नाम सुन्दे ही रडे हर सुर्ख्यादी मीडे सुर्ख्याद बने हो एता है आम लोका दे मत्यते शिकन भरंगला पंजाब चे पनावना हो दे बास ते सेत बंद पंजाब पहला चाहिए 96-97% लोग जड़े ने ओं महला क्रिन के जो ठीक हो के करे बापस चले जान देने सरकारी अस्तान दे बल्डन बहुत कट गया महला क्लीनिक जड़ा बने हो यह ओधी बिल्डिंग बहुत अच्छी बढ़ी हो यह ओधे सब तरह निया फसेल्टीज देतिया हो यह सरकार वलो दो हक्ते तो खंग ने बहुत पर्शान कर रहा था जी मैं पहला बाहर प्राइविट द्वाय लंदर है फिर इत्थे आगे लगती टाइट फ्री हो यह हो यह तो मैं ठीक हो गया और मैं ठीक है बलको लगत चांदार महला कलीनिक है सफाही है और डॉक्टर ओनादी जड़ी दवाई लिखनी है और कंप्यूटर चाहड कर देने जित्थे दवाई लेनी है उत्थे तक कंप्यूटर पहुंच जान दिया है टोटल पेपरलेस है मान्थाव ने बहुत वधिया अपराला किता वधिया कम करया सरकार ने गरीब बांदा पला कारता पंजाबीच क्या जंदा है बाकी दे कम बाच पहला सेच चुलो रही है सो असी जदो सौँ चुकी तब पहले ही साड़ा विजने सीगा के पंजाब दे विच हेल्थ टॉप क्लास दा इलाज होवे सो एक मेडिकल हाप दे रूप दे विच असी सोचा है और मैं कोई सान नहीं कर रहे है तो अटेते मेरा फार्जा जी है पात ये बिमारी किसना दी है क्योंकि करोना तो होड़े लोका ने बड़ी मुश्कल ना अथो उबरे है ताहुन मंकी पाक्स नाम अड़ी पारत दे गवांडी देश पाकिस्तान दस्त का दस्त दिती हुई है कितने किते इस बिमारी ने लेके जिते पूरे वर्ड देवी चिंताता विशा बनेया उते ही पारत दे हैल्थ मनिस्टर वलो इस दियां विशेश त्यारी ने लई सारे स्वास थे पिपागा नो अलर्ट दे कारता इस दे ना ली चाहे हो एरपोर्ट होन कोई वी डिस्पैंसर यानो इस बिमारी तो निजिट्छन ली पुक्ता परबंद करन दे वी इंतजाम दी गाला की है आखर ए मंकी पॉक्स बिमारी की है वी एडी मंकी पॉक्स है वर्ड दे विच उन्यों सतर दे विच ए सामने मामला आया सी अफरीका दे कंट्री दे विच लेकिन कितने खिते इस वारिस ना आना काफी लोकों दे विच इस दा असर भी होया ता मंकी पॉक्स बिमारी है वो परदे गवांडी देश दे विच पाकिस्तान वे दस्तक देती है जिसना पूरे हिंदोस्तान दे विच इस बिमारी लगके लोकां दे विच काफी इस दा मतहरे शिकन देखनू मिर रही आखरे बिमारी किया और इस सारी बिमारी यडी मंकी पॉक्स दी बिमारी है, किस्ता दी बमारी है? इस सारे बारे की एFrाइख की एक्सीन है, इस सारे बारे गालबत कराते हैं, शहर de, मानेहर डर्मा finest मविलियम, डाक्तर अबिलाशा विलियमना, स्वाग़त है आपका देन्था बिमारी बोलते हैं, यह क्या बिमारी है, कैसे फैलती है, से क्या ही लगा है? तो इस बिमारी में सबसे पहले क्या होता है, कि फीवर आता है, फीवर के साथ तोड़ा गला खराब हो सकता है, और जो पेशिंट है, उसको बहुत जादा कमजोरी लगती है, जो हम बोलते हैं, ग्लांड्स जो यह स्वेलिंग हो जाती है, इसमें, सो थ्रोट हो सकता है, और इ फोड़ा होता है, फिर उसमें पानी भर जाता है, पानी भर के फिर वो धीरे-दीरे बढ़ता है, और फिर वो नीचे बैड़ जाता है, फिर वो सुखना शुरू करता है, और उसके बाज जो ठीक होता है, तो एक स्कार बन जाता है, मतलब जब भी वो पोड़ा हटेगा, त तो जनली क्या होता है कि अपनी यह फेस पर जादा कॉमन होता है, हाथों और पैरों में होता है, वैसे ट्रंक में भी बाकी बॉड़ी शेरी में कहीं में भी आ सकता है, पर जनली देखा गया है कि फेस और पार्म्स और सोल्स यहां पर यह जादा होता है, और यह फैलता कैसे ह वो है sexual contact, ठीक है, उससे क्योंकि body flow is transmitted होता है, तो उसमें अगर infection है, तो बहुत बहुत जल्दी ये transmit होता है, उसके अलावा जैसे respiratory droplet infection हम जैसे बोलते हैं, कि जब हम बात करते हैं, तो कभी थूप निकलता है, कभी जो droplets निकलते हैं, और अगर एक बंदा बहुत close contact में बैठा जो तीसरा है, कि skin में जो lesions होता है, जो फोड़े आते हैं, क्योंकि वो इतना itching करते हैं, बहुत painful भी होता है वो, कभी-कभी हम उसको खरोश देते हैं, जब हम खरोशते हैं, तो उससे पाने निकलता है, अगर वो चीज contact में आए directly किसी और के साथ, तो भी होने का chance होता है ये भी देखा गया है कि bedding जैसे बिस्तर, रजाई, इन को भी अगर हम use करते हैं, close contact में, तो होने का chance है, ये थोड़ा कम है, बड़ जो मैंने पहले जो आपको बताए, वो थोड़ा जादा rate है, transmission का थोड़ा जादा है अभी आपने बात कि अभी एक परवार में पहले family में दसस बंदे होते थे, एक परवार एक एरजाई में एक चंदर में रहने थे बंदे, तो उसमें कोई ऐसे problem आती थी, लेकिन इस बार कैसे आप लगमानते हैं, कि गाओं में अब भी लोग अभी जो joint family है, वो गठे रह करती है, क्या ऐसे भी उनको प्रेज करना चाहिए? और में थींग है वाश्रूम अलग रखना है, अगर ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे, अगर ये mild disease है, अगर उनको mild disease होता है, तो ये धीरे धीरे विदिन 3-4 weeks में अपने आप ये बिमारी ख़तम हो जाती है, अगर बात करें तो ये monkey pox पहले जमान में chicken pox होता है, क्या दोनों होता है, जिसे चेचक बोलते हैं, माता बोलते हैं, जिसको हम आजम उसमें, वो उसका virus विल्कुल फरक है, और उसके लिए हमारे पास आज vaccine है, जो आम जो national programs हैं, उसमें ये vaccine लगाया जाता है, अगर और अगर बच्चे में ये हो तो immunity बढ़ जाती, कभी दुबारा होने का चांस नहीं होता है, तो chicken pox एक बहुत डिफरेंट बिमारी है, लेकिन जो उसका जो lesion है, जो skin lesion है, क्यूंकि वो पानी भरवा फोड़ा होता है, और क्यूंकि इसी family को वो बिलॉंग करता है, इसलिए हमें थोड़ा confusion होता है, बट जो monkey pox है, ये थोड़ा different virus है, कैसे जो हमाने पस लेक्टरिज है, जो information है, ये भी evolving है, हमें ये जो हमें पता चल रहा है, जो बाहर स्टाडीज है, जो Africa, Congo, जहां पे भी ये problem हो रहा है, उनके नज़दिये से हमें बाकी कुछ पता है, और पिछले दो साल में केरला में भी एक आउटब्रेट था, तो उसके हस है, जो government regulatory bodies है, तो उनके उपर depend करता है, वो जैसे जैसे ये license issue कर सकते हैं, हमें वो vaccine मिल सकती है, पाकिस्तान में दस्ति है, हमारे प्रोसी मुलक है, एक दम बिलकुल ज़्यादा दूर तो नहीं है, इन केस अगर हिंदोस्तान में ऐसी ये वाइरस आजाता है, monkey part बिमारी, तो कैसे हम आपके हॉस्पिटल है, और का लुजयाना में बात करते हैं, बड़े-बड़े हॉस्पिटल है, निजी हो जाए सरकारी, कैसे इससे निजार देलाइ सकते हैं? देखो, सबसे पहले पानिक नहीं करना है, जब हमें पता चलता है कि अगर ऐसा कोई है, हमें हमें हिस्ट्री से पता चल जाएगा कि कई वो बहार से आये हैं, या कि उनके कॉंटाक्ट में किसी को ऐसे फोड़े थे, और फीवर हो गया था, तो हमें पता चल जाएगा कि उन है, और जो आप बोल रहे हैं, हॉस्पिटल और जहां पे भी इनको एड्मिट करेंगे, तो वो डिपेंट करता है कि डिजीज कितनी सिवियर है, अगर सिवियर है डेफिनिटल में आइसोलेशन में एड्मिट करना पड़ेगा, और फीवर है इसके लिए, और सबको इसके ब मिलती है, तो और अगर जो प्रॉबल्म में उसके लिए हम एंटिवाटिक का एक ओंटमेंट दे सकते हैं, तो यह सिर्फ सिम्टमाटिक ट्रीटमेंट है अगर सिवियर डिजीज है तो एक डेफिनिटल एक एंटिवारल मेडिसन भी अवेलिबल है, और तब तक यह जो मंकी से बागते हैं, यह वाइरस बेसिकले कहां से स्टार्ट हो, किस अगर कोविट की बात करते हैं, कोविट करते हैं, चमगादर या बैर से, यह मंकी पॉक्स किस से निकल देखो, मंकी पॉक्स जो नाम रखा है वो इसलिए रखा है क्योंकि जो आइसोलेट करा था यह वाइरस तो अगर मनुशिय एक कोई ऐसे ऐनिमल के पास contact हो गया, जो जैसे हंतिंग कि लेए जाते हैं क्या हुँ नहीं? डिखो हमें एक अलर्ट रहना है में हमेशना पता होना है ज़या ज़िया कि ये बिमारी आस पास है तो जो भी लोग बहार से आते हैं जिनका कोई हमें हिस्टिरी बता है इस इस फ्लाइट से का इट इन टाइट चार्विल करना है तो थुड़ा हमें उन से वो करना है कि हमें मास्क पैन सकते हैं और तोड़ा आइसुलेशन कर सकते हैं अगर हम उनको ज्यादा क्लोस टच ना करें यही चीज़े हैं as of now जो हम प्रिकॉशन ले सकते हैं अपने पहले होने के जुरूरत नहीं है आम जो जनता है मंकी पॉक से बचने के लिए आपने बाह कि यह कैसे पहलती है तो उसको प्रिवेंट करने के लिए मास्क होता है हमेशे अपने हाथ सानिटाइजर से करें नहीं तो फिर हैंड वाश करें इतने क्लोस प्रॉक्सिमिटी में किसी के पास ना जाएं और डेफिनिटली अगर आपको लगता है किसी को फीवर है किसी के य डवल जू एचो ने इस बिमारी नो अमरजेंसी जड़ी डिजीज है डिकलेर कर देती है इस देना ली पूरे पारदे डेडे हैल्थ डिपार्टमेंट वल्लों इसनो अलर्ट ने कर देता गया एक बिमारी नो बचन वास ते पूरे जिदने भी हिंदोस्तान दे डेडे हैल डिपार्टमेंट आया उननो अपनी साफदानी वरतन लई आग दिता गया तक कितना किते अगर किसे नो वी ज़्यादा तेज बुखार चिका जाओना ने गले डेडियां गरंथियां उन्हें वाजजन दियां था पैनिक होंदी लोड़नी का ब्रांदी लोड़नी इमीजे तो आपनी कुछ दूरी बना के रखो इसनो आईसो लेडर यानि दूसरा कमर देता जाओे ता उस थोड़ा उस मरीज को कुछ दिनावास्ते थोड़ा परहेज रखो ता परहेजी तानू इस बमारी तो बचा सकता है ता कितना किते मौंकी पॉक्स ना पारत दे गवांडी डेश पाकिस्तान दस्तक दे ना हिंदोस्तान देड़े आम लोकांच विस बमारी न लाके काफी हड़कम मच या लेकिन कितना किते तानू आज लुदानन देहीक माही डर्मोलिस्ट ने ड़ी डॉक्टर अभिलाशा विल्म लेड़ी जान कर देती है किसना तुसी बाई सकते से मंकी पॉक्स हो ता इना परहेजा तो बच कि तुसी इस प्यानक भुमारी तो दूर रह सकते हो क्याम मैं मैं बॉबीना संदीप शर्मा देनिक से टीवी लुद्याना कर दो कर दो कर दो दो कर दो हो